दोस्तों नमस्कार, स्वागत करते हैं एक नए video में। दोस्तों आज के video में हम बात करने वाले हैं जो सरकार एक नौकरी एक परिवार कार्ड बनाने की बात कर रही है। सरकार ने जो बजट पास किया है उसमें एक नौकरी एक घर का वादा जो सरकार कर रही है, इसके बारे में जानेंगे। मुख्यमंत्री जी के द्वारा बताया भी जा रहा है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, मुख्यमंत्री जी ने ट्वीट करके ट्विटर में बताया भी है, हर घर से एक व्यक्ति को देंगे रोजगार। और दोस्तों परिवार कार्ड कब से कब बनेगा, इसमें किन किन लोगों को शामिल किया जाएगा, मैं आपको इस video में बताने वाला हूं। तो आप video को पूरा लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि आपको क्या करना है, आपको कौन कौन से लोग इसमें पात्र होंगे और कौन कौन से लोग इसमें अपात्र होंगे, किनका बनेगा किनका नहीं बनेगा, मैं आपको फुल प्रोसेस बताने वाला हूं। कब से आपको नौकरी मिलेगी और कब से आपको कार्ड बनेगा, सब कुछ मैं इस video में बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं, जो लोग गांव में रहते हैं उनके लिए सरकार ने क्या वादा किया है। आपको सबसे पहले आपको बहुत से लाभ मिल सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले सरकार ने बोला है पाँच लाख हर ग्रामीण, जैसे गांव में जो लोग पाँच लाख तक का घर बनाएंगे उनके लिए जो बजट रखा गया है पाँच सौ आठ करोड़ तिरसठ लाख रुपए का प्रावधान किया गया है। जो सरकार कह रही है कि हम इस बजट में पाँच लाख घर बनाकर हम ग्रामीण को देंगे, गांव वालों के लिए, शहर के लिए नहीं है ये। देखिए दोस्तों, इसमें सरकार कह रही है जो पाँच सौ आठ करोड़ रुपए है ये केवल गांव वालों के लिए है और गांव, गांव वालों के लिए मैं देखिए दोस्तों, इसमें सरकार कह रही है जो पाँच सौ आठ करोड़ तिरसठ लाख रुपए हैं, इसमें पाँच लाख तक का घर बनाकर सरकार ग्रामीण वालों को देगी, जिसमें शहर वालों का नहीं है, केवल ग्रामीण वालों को ये सरकार देने वाली है। और उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर सरकार ने क्या कहा है कि योगी जी ने आपको ट्वीट पर क्या बताया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो बजट में पास किया गया है, यहाँ पर बजट युवाओं, देखिए दोस्तों बजट में युवाओं को टैबलेट और स्मार्टफोन देने के लिए पंद्रह सौ करोड़ का यहाँ पर प्रावधान किया गया है, पास किया गया है। जो इंटर या हाई स्कूल पास करते हैं उनको एक स्मार्टफोन या टैबलेट आपको दिया जाएगा। उसके बाद मैं आपको बता दूं, सरकार ने वृद्धा पेंशन को लेकर बहुत बड़ी बात रखी है। वृद्धा पेंशन के लिए सात सौ तिरपन करोड़ का बजट रखा गया है। उसमें देखिए दोस्तों, ये जो आपको वृद्धा पेंशन में, वृद्धा पेंशन में अब की बार बढ़ाकर सात सौ तिरपन करोड़ का बजट रखा गया है। वृद्धा पेंशन के लिए आपको बजट बढ़ा दी गई है, जिसमें आपको सात सौ तिरपन करोड़ का बजट रखा गया है। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको मैं बता दूं, मनरेगा के लिए जो है इसमें देखिए सात करोड़ तक का यहाँ पर बजट प्रावधान किया गया है।
जो लोग मनरेगा में काम कर रहे हैं और जो लोग बहुत ही गरीब हैं, उन लोगों को देखिए दोस्तों, इसमें जो मनरेगा का आपको लाभ मिलेगा, मनरेगा में ज़्यादा से ज़्यादा काम करवाया जाएगा, जिसमें आप लोग काम करके ज़्यादा से ज़्यादा पैसा देखिए दोस्तों आप लोग कमा सकते हैं और आप लोग घर का जीविका चला सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर बजट पास किया गया है। दोस्तों यहाँ पर अब हम लोग बात करने वाले हैं जो सरकार एक परिवार एक नौकरी के बारे में जो सरकार ने बात कही है, जो परिवार कार्ड बनाने वाली है, इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में जानते हैं। लास्ट में आपको बताऊंगा कि कैसे बनेगा परिवार कार्ड, किन लोगों का परिवार कार्ड बनेगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर सरकार कह रही है साढ़े चार करोड़ से अधिक लोगों को एक परिवार एक नौकरी के तहत जोड़ा जाएगा। इसका मतलब ये है कि देखिए दोस्तों, जिनका एक परिवार एक नौकरी जिनका कार्ड बनने वाला है और जिनको परिवार में जोड़ा जाएगा, उसमें साढ़े चार करोड़ से अधिक लोगों को जोड़ा जाएगा। इसमें साढ़े चार करोड़ से अधिक लोगों को लाभ मिलेगा, नौकरी मिलेगी। इसमें किन किन लोगों को मिलेगा, कौन कौन से लोग शामिल होंगे, कौन कौन से लोग पात्र होंगे, कौन कौन से लोग अपात्र होंगे, जिनके पास नियमित साधन ना हो, जिनके पास कोई भी साधन ना हो, जिनके पास ज़मीन ना हो, कोई रोज़गार ना हो, जो लोग बहुत ही गरीब हों, जो लोग जिनके पास कोई नौकरी ना हो, जो लोग परेशान हों, उनको एक नौकरी एक परिवार में शामिल किया जाएगा, उनका परिवार कार्ड बनाया जाएगा। उसके बाद दोस्तों जो परिवार कार्ड बनेगा उसमें पूरा रिकॉर्ड रखा जाएगा सभी सदस्यों का, जिसमें उनका सभी सदस्यों का नाम इसमें जोड़ा जाएगा। उसके बाद सभी सदस्यों का उसमें आधार कार्ड जोड़ा जाएगा, ताकि सब कुछ पता चल सके कि उसमें कौन से लोग फर्जी जुड़ रहे हैं, कौन से लोग पात्र हैं, कौन से लोग अपात्र हैं, उसमें सबको पता किया जाएगा। इसमें सबको चेक किया जाएगा कि आपका कोई संसाधन है या नहीं है, आपके पास ज़मीन है या नहीं है, आप अपात्र हैं कि पात्र हैं, इसको इसमें आपको पूरा डिटेल्स में पता किया जाएगा। उसके लिए सरकार इसमें टीम बनाएगी और सब लोगों का इसमें किन किन लोगों का पात्र है, किन किन लोगों का, किन लोग इसमें योग्य हैं और किन किन लोग इसमें योग्य नहीं हैं, किन लोगों का इसमें परिवार कार्ड बनना चाहिए और किन लोगों का इसमें परिवार कार्ड नहीं बनना चाहिए, ये सब पूरी डिटेल्स में सरकार पता करेगी। उसके बाद ही आपको परिवार कार्ड बनाया जाएगा। उसके बाद इसमें आपको नौकरी दी जाएगी। देखिए दोस्तों, इसमें कोई कहा नहीं गया है कि इसमें आपको सरकारी नौकरी दी जाएगी। इसमें सरकार मानदेय पर भी नौकरी दे सकती है और इसमें परिवार कोई एक प्राइवेट नौकरी भी दे सकती है। इसमें परिवार कोई भी रोजगार दे सकती है जिससे आपको फ़ायदा हो और आपके घर की जीविका चल सके। तो दोस्तों ये छोटी सी जानकारी सी हमें लगा कि आप लोगों को बताना चाहिए। तो दोस्तों अगर छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, क्योंकि ऐसे ही जेन्युइन कंटेंट आपके लिए लाते रहते हैं ताकि सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी अगली video में, तब तक के लिए गुड बाय।